Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, ये जो करंटली वीडियो है जो आप देख रहे हो, इसमें मैं कोई ईपीएफओ से रिलेटेड या हम कोई एमसीक्यूज डिस्कस करने वाले नहीं हैं। हालांकि बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियो है। हम में से बहुत लोग शायद ऐसे हैं जिन जो भी जॉब्स जिनकी नहीं लगी हैं या वर्किंग भी हैं, प्राइवेट सेक्टर में वर्किंग हैं। हम हमेशा ये सोचते हैं कि मैं यार सरकारी नौकरी लेकर के अफसर बन कर के देश की सेवा करनी है मुझे, ठीक है। और भी हमारे गोल्स होते हैं कि मुझे रिस्पेक्टेबल जॉब चाहिए, मुझे एक गुड अर्निंग जॉब चाहिए। लेकिन बहुत से बच्चे जो सरकारी जॉब, ईपीएफओ हो गया, आईएएस हो गया, स्टेट सर्विसेज हो गया, हम सब इन सर्विसेज में जाते हैं, कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में होता है कि हमें अपने देश की सेवा करनी है। पर देश अभी बहुत बड़े संकट में है, देश अभी बहुत बड़े एक परेशानी, एक देश के सामने एक पहाड़ खड़ा है जिसको देश ने अभी पार करना है। तो ऐसे समय में जब हम अफसर नहीं हैं, जब हमारे पास कोई पावर नहीं है, हम सब, हम में से कोई शायद ऐसा नहीं है जो डॉक्टर है या कोई पुलिस में काम कर रहा है, हम अभी सिर्फ और सिर्फ एक स्टूडेंट हैं। तो ऐसे समय पे हम कैसे अपने देश की सेवा कर सकते हैं? ऐसा नहीं है कि हम अपने देश की सेवा नहीं कर सकते। देश बनता ही उनसे है जो हर स्थिति में अपने देश की सेवा करने के लिए अपने आप को लायक समझते हैं और अपने आप को लायक बनाते हैं। साथ ही साथ जो एक सच्चा देशभक्त होता है वो हमेशा जो लोग सर्विस उसको दे रहे हैं, चाहे वो आज डॉक्टर्स हैं, चाहे वो आज हेल्थ वर्कर्स हैं, पुलिस ऑफिसर्स हैं, जो भी आपको सर्विसेज दे रहे हैं आज की डेट में, केमिस्ट्स हैं आपके, ठीक है, कोई शॉप खुले ना खुले केमिस्ट की शॉप खुलेगी, कोई शॉप खुले ना खुले आपकी ग्रॉसरी की शॉप खुलेगी। रिस्क तो उनको भी है, वो भी दुकानें बंद करके बैठ सकते हैं। तो एक अच्छा देशभक्त हमेशा दूसरे की सर्विस की रिस्पेक्ट करता है, एक ट्रू हीरो की सर्विस की रिस्पेक्ट करता है, तो वो आपने करना है। अब बात हम इस वीडियो में क्या करेंगे कि किस तरह से कोई पावर, कोई अथॉरिटी, ना आप corona वॉरियर हो, ना आप फ्रंटलाइन वर्कर हो, कुछ नहीं हो, लेकिन फिर भी आप अपने देश की सेवा कैसे कर सकते हो इस संकट वाली स्थिति में। तो कुछ चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। सबसे पहले आपने अवॉइड करना है बाहर जाना। वो इम्पॉर्टेंट इसलिए, सिर्फ इसलिए नहीं है कि आप ठीक रहोगे, क्योंकि वो देश को मदद करेगा covid 19 की चेन तोड़ने में। Covid 19 is like a chain, ठीक है, आप सब जानते हैं। अगर इसका स्प्रेड बंद हो जाएगा तो अपने आप ही बीमारी खत्म हो जाएगी, ठीक है। आपके सामने जीआईएफ चल रहा है, तो corona ऐसे ही पकड़ के रख, जब तक आप बाहर घूमते रहोगे corona भी ऐसे ही घूमेगा खुलेआम। आपने, अगर आप का कुछ ऐसा इम्पोर्टेंट काम नहीं है, अगर आपका जो जॉब है वो वर्क फ्रॉम होम है, मतलब अगर देखो नेसेसिटी है फिर तो जाना पड़ेगा बाहर, लेकिन दोस्त से मिलने जाना है, गर्लफ्रेंड से मिलने जाना है, बड़े दिनों से मॉल नहीं गए, घूमने जाना है, वो जो चीज़ें अवॉइड की जा सकती हैं वो आप कर सकते हो और वो आपका इस समय सबसे बड़ा कर्तव्य है। चेन को ना डॉक्टर रोक सकते हैं, ना मिनिस्टर रोक सकते हैं, ना एडमिनिस्ट्रेशन रोक सकती है, ना आईएएस ऑफिसर रोक सकता है, ना आईपीएस ऑफिसर रोक सकता है। चेन को सिर्फ और सिर्फ हम रोक सकते हैं एज ए इंडिविजुअल। अगर हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे तो ये चेन अपने आप टूट जाएगी और जब ये चेन टूट जाएगी तो अपने आप देश जो है कोविड के संकट से बाहर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज़ आपने क्या ध्यान में रखनी है, अगर आप या आपके किसी फैमिली मेम्बर को सिम्टम है या वो पॉजिटिव है, सबसे पहले तो लोग, बहुत से लोग टेस्ट ही नहीं करा रहे। वो क्या कहते हैं, हमें टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है, हम घर पे ही हैं, ठीक है, ये तो वायरल है। आजकल मैं नॉर्थ india में मैं देख रहा हूँ बहुत से लोग, जैसे अपने सराउंडिंग में भी मैं लोग दे-, देखता हूँ टेस्ट नहीं कराते हैं, वो कहते हैं ये तो वायरल है, ठीक है, हमें तो वायरल हो गया, कुछ नहीं है। वो उनको बुखार होता है, वो फिर ओपनली घूमते हैं, अपने घर में भी सबके साथ बैठते हैं, आस पड़ोस में भी जाते हैं, काम पे भी जा रहे हैं, वायरल है जी हमें। और इससे क्या होता है, वो चेन स्प्रेड हो रही है। ठीक है, अगर आपको लग भी रहा है कि आपको वायरल है तो आप अपने आप को आइसोलेट करो, टेस्ट कराओ, और जब तक टेस्ट की रिपोर्ट नहीं आ जाती आइसोलेटेड रहो। अगर टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आ जाती है, ठीक है, आपको वायरल ही है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो एक दिन का तो आप सब्र कर सकते हो ना टेस्ट कराने में। टेस्ट कराने में तो कोई दिक्कत नहीं है, सरकार ने टेस्ट जो है सस्ते किए हुए हैं और सब लोग अफोर्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो टेस्ट कराओ, एक दिन रुक जाओ, कोई बात नहीं। हाँ ठीक है, आपको वायरल है, आप नेगेटिव हो, कोई बात नहीं, हम नहीं मना कर रहे, लेकिन टेस्ट कराने में तो कुछ नहीं जा रहा ना आपका, कम से कम श्योर हो जाओगे। क्योंकि बीमारी ऐसी है कि सिर्फ आप खुद नहीं डूबते, आप सबको साथ में लेकर के डूबते हो, ठीक है। और चलो छोड़ो ये बातें कि दुनियादारी की आप नहीं सोचते इतनी, आप अपने परिवार की तो सोचो। आपके घर में छोटे बच्चे भी होंगे, आपके घर में बुजुर्ग भी होंगे, आप उनको भी बीमार कर दोगे वायरल वायरल बोल के, ठीक है। तो आइसोलेट करें खुद को अगर आपके अंदर सिम्टम्स हैं। अगर आप पॉजिटिव हो तो भी खुद को आइसोलेटेड रखें, बाहर मत जाएं। ये आपका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा इस देश को, और ये कंट्रीब्यूशन कोई भी नहीं कर सकता, कोई फ्रंटलाइन वर्कर, कोई डॉक्टर, कोई मिनिस्टर नहीं कर सकता। कोई ऐसा नहीं है कि किसी के घर में कोई कोविड का केस आ गया तो हर घर के बाहर हम पुलिस वाला बिठा देंगे। इतने सारे केसेस हैं, हम नहीं कर सकते वो चीज़। सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी होगी, ठीक है। उसके बाद तीसरी चीज़, आपके घर में जो बुज़ुर्ग हैं उनको, उनका आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, बुज़ुर्गों का। क्योंकि जो आप देखो, अब कोविड जो है वो ज़्यादातर यंग जनरेशन में फैल रहा है, लेकिन जो आपकी ओल्ड पॉपुलेशन है वो ज़्यादा खतरा जो है उस पॉपुलेशन को रहता है, ठीक है। डेथ रेट जो है उस पॉपुलेशन में ज़्यादा रहता है।
Because of the various problems, disease जैसे शुगर की प्रॉब्लम होती है ओल्ड एज में, बीपी की प्रॉब्लम होती है, तो ये कोविड में और ज़्यादा इफेक्ट करता है, लंग्स वीक होते हैं, ठीक है। तो जो भी आपके घर में बुजुर्ग है, आपने उनका बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, उनकी डाइट का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। अकॉर्डिंगली आप सब पढ़े लिखे हैं, गूगल कीजिए कि अगर आपके घर में कोई डायबिटिक है तो किस तरह से उनकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए कौन से फ्रूट्स हैं, कौन से ड्रिंक्स हैं जो उनको दिए जा सकते हैं, ठीक है, क्या डाइट फॉलो करनी चाहिए, ये सब आपको जो है खुद से जो है रिसर्च करना चाहिए। ऑलराइट, उसके बाद चौथी नंबर चीज़ अवेयरनेस। अब आप लोग पढ़े लिखे हो, आप लोग करंट अफेयर्स पढ़ते हो, आप लोग हिंदू पढ़ते हो, आप लोग अखबार पढ़ते हो, ठीक है, आप जानते हो कि कोविड में क्या सिम्टम्स होते हैं, आप जानते हो कि कोविड में किस तरह से इलाज किया जा सकता है। हम पिछले एक डेढ़ साल से न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, ठीक है, और न्यूज़पेपर में बहुत आर्टिकल्स आए हैं, सब कुछ आया, एक्सपर्ट्स ने लिखा है कि किस तरह से ट्रीट करना है। आप अपने सराउंडिंग में, आपके घर में आपके पास किसी का फ़ोन आता है, आपकी फैमिली में से किसी का फ़ोन आता है, आपके दोस्तों में से किसी का फ़ोन आता है, आप उनको बताएं, अवेयरनेस जनरेट करें। अगर कोई आपको बताता है कि यार मेरे को खांसी है, तो आप उसको बताओ कि कितना ज़रूरी है कि उस बंदे का टेस्ट कराना और आइसोलेट रखना खुद को जब तक टेस्ट की रिपोर्ट नहीं आती, नहीं तो उसकी पूरे परिवार को हो सकता है। तो ये आपने एक रोल प्ले करना है, आपने जन अवेयरनेस जनरेट करनी है, ठीक है। आप पढ़े लिखे हो, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो, आप गूगल चलाना जानते हो, आपने नंबर निकाल के रख लेने हैं जितने इमरजेंसी नंबर्स हैं आपकी स्टेट में। हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने इमरजेंसी नंबर्स दिए हैं। लोगों को पता ही नहीं होते वो इमरजेंसी नंबर्स कि हमें कहाँ फ़ोन करना है एकदम से अगर इमरजेंसी आ जाए, तो वो इमरजेंसी नंबर्स आपके पास होने चाहिए। आप शेयर करें उन इमरजेंसी नंबर्स को। अपने व्हाट्सएप पे हम इधर उधर के फालतू के स्टेटस डालते हैं, इस तरह की इन्फॉर्मेशन हम शेयर करें। एडमिनिस्ट्रेशन जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है आपका लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, वो इन्फॉर्मेशन हम अपने व्हाट्सएप पे शेयर करें ताकि लोगों तक वो बात पहुँचे। अवेयरनेस जनरेट हमें करनी है और इस तरह का नहीं बनना आपने, ठीक है। आजकल ये जो है महाशय न्यूज़ में चल रहे हैं, शायद आपने ना देखा हो, जो लोग पुलिस वालों से लड़ते हैं, कर्फ्यू रूल्स ब्रेक करते हैं, मास्क नहीं पहनते और उसके बाद भी फिर भी पुलिस वालों से लड़ रहे हैं और अपना ज्ञान झाड़ रहे हैं कि मैं यूपीएससी मेंस क्लियर कर चुकी हूँ। मैं आपको बता रहा हूँ, इस लड़की को कभी यूपीएससी प्री भी नहीं देने दिया होगा, बाहर गेट पे ही रोक लिया होगा जैसे इसके काम है, ठीक है ना। चलिए उसमें हम नहीं जाएंगे, लेकिन इस तरह से नहीं बनना, अपने रूल्स को फॉलो कीजिए। जो रूल्स बनाए गए हैं वो आपके बेटरमेंट के लिए बनाए गए हैं। मास्क पहनने को कहा जा रहा है तो वो आपके लिए कहा जा रहा है, किसी और के लिए नहीं कहा जा रहा। उससे किसी और को फ़ायदा नहीं होने वाला, आप प्रोटेक्टेड रहोगे और आप उसको करते हुए फॉलो अपने देश की सेवा भी कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ते हैं हम, फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा सर्कुलेट होती है, व्हाट्सएप मीडिया बहुत ज़्यादा सर्कुलेट होता है, क्योंकि आप एजुकेटेड हो, आपका काम है कि अगर आपके आसपास आप देख रहे हो कि फेक न्यूज़ है, आप किसी ग्रुप का पार्ट हो व्हाट्सएप पे, आप देखते हो कि किसी ने फेक न्यूज़ शेयर किया, आप टोको उसको, आपके घर पे कोई अगर आपके पेरेंट्स हैं वो कोई फेक न्यूज़ की बात कर रहे हैं कि कोविड में ऐसा ऐसा कर लेते हैं तो ठीक हो जाता है या वैसा, तो आप उनको समझाओ कि नहीं ये फेक है, ऐसा नहीं होता। कोई आपके घर पे मास्क नहीं पहन रहा है, कोई कुछ भी अगर अफवाह फैल रही है तो आपने उसको काउंटर करना है, क्योंकि you have the responsibility. अगर आप अपने चार पांच अपने घर में, अपने फ्रेंड सर्कल में जिनसे आप फ़ोन पे बात करते हो, अपने फैमिली सर्कल में, वहाँ पर भी अगर फेक न्यूज़ काउंटर कर रहे हो तो आप जैसे और जो लोग हैं वो भी फेक न्यूज़ काउंटर कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली ये जो है प्रेशर देश के ऊपर कम हो जाता है फेक न्यूज़ का। किसी भी विपदा के समय में फेक न्यूज़ उस विपदा को और ज़्यादा बढ़ा देती है, पैनिक बढ़ा देती है। जैसे आज पूरा दिन पैनिक चल रहा था सुबह से कि प्रधानमंत्री कभी भी लॉकडाउन लगा देंगे, ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली कोई लॉकडाउन अनाउंस नहीं हुआ। तो आपने समझाना है लोगों को जो आपके आसपास हैं। एंड अल्टीमेटली फाइनली आपने देश की सेवा कैसे करनी है, घर पे रहना है और खूब मन लगा करके पढ़ना है, क्योंकि देश को आप जैसे अफसरों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो अफसर ना होते हुए भी पिछले पाँच पॉइंट्स को फॉलो करके अपने देश की सेवा हर तरीके से करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे अफसरों की इस देश को ज़रूरत है जो यहाँ इस वीडियो के एंड तक पहुँचे हैं। बहुत से लोगों ने तो वीडियो बीच में ही बंद कर दिया होगा पहले एक दो मिनट में कि ये तो भाषण देने आया है। हाँ, एक्चुअली कुछ पढ़ाने नहीं आया मैं यहाँ पे, भाषण ही है, भाषण ही समझिए इसको। तो देश को आप जैसे लोगों की ज़रूरत है, आप जैसे अफसरों की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि देश के ऊपर आज विपदा आई है तो आगे नहीं आएगी, ये विपदाएं आती रहेंगी और इस देश को बचाने के लिए आप जैसे अफसर की ज़रूरत है, आप जैसे फ्रंटलाइन वर्कर्स की ज़रूरत है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर जो है इस वीडियो को मैं ख़त्म करूँगा। I hope मेरी बातें कुछ हद तक आपको ठीक लगी हों। अगर किसी को कोई इसमें दिक्कत हुई हो, कुछ बुरा लगा हो तो उसके लिए क्षमा भी चाहूँगा। तो मिलेंगे फिर किसी अगली वीडियो में, उसमें पढ़ाई करेंगे। ठीक है, इसमें ये इंपॉर्टेंट बातें थी कि कैसे आप अपने देश को सर्व कर सकते हो इतनी बुरी स्थिति में। देश बहुत बुरी स्थिति में है, ये समझ लीजिए, देश अच्छी स्थिति में नहीं है अभी। हमें चिंता है कि हमारा पेपर नहीं हो रहा, और यहाँ पर गलियों में, सड़कों पे देश के लोगों को ये चिंता है कि उनका कोई मरने वाला है और उसके पास ऑक्सीजन नहीं है, उसके पास दवाइयाँ नहीं हैं, उसके पास बेड नहीं है। तो हमें अपनी ड्यूटी बहुत अच्छे से पूरी करनी है। ये देश हमारा है और हमें ही इस देश को बचाना है, इस संकट से निकालना है, और हम ही ये कर सकते हैं। सच मानिए, और कोई ये नहीं कर सकता। कोई प्रधानमंत्री, कोई मुख्यमंत्री, कोई एडमिनिस्ट्रेशन, कोई डॉक्टर, कोई पुलिस ये नहीं कर सकती जब तक हम नहीं करेंगे। इजाज़त चाहूँगा। Good night.